नमस्कार, मैं श्रीकांत चौहान आप सभी का ट्रेड टॉक के पॉडकास्ट में स्वागत करता हूँ। सबसे पहले अगर हम ग्लोबल मार्केट्स की तस्वीर को देखें तो यहाँ पे हमने कई सारे इक्विटी इंडाइसेस में अच्छा खासा करेक्शन देखा है। आई मीन टू से कुछ करंट लेवल से प्रॉफिट बुकिंग देखी जा रही है। यूएस मार्केट से साथ साथ एशियन मार्केट सभी में हमने वो वीकनेस देखा है। और गिफ्ट निफ्टी की भी अगर बात करें तो यहाँ पे भी हमने एक 10-15 पॉइंट की गिरावट देखी है। आ, लेकिन अब ग्लोबल मैक्रोस की अगर बात करें तो ग्लोबल मैक्रोस में हमने अच्छा खासा एक इजाफा देखा है, यानी कि जो बॉन्ड यील्ड है वो तकरीबन 4.12 के करीब आ चुका है और जो ब्रेंट क्रूड के दाम में करेक्शन आया है वो 75 डॉलर्स के नीचे अभी ब्रेंट क्रूड ट्रेड कर रहा है। तो ये जो मैक्रोज है वो इमर्जिंग मार्केट्स के लिए पॉजिटिव है, हमारे मार्केट्स के लिए भी पॉजिटिव है, लेकिन हमने हमारे मार्केट्स को काफ़ी अच्छी तरीके से बढ़ते हुए देखा है, सब्सटेंशियल गेन्स देखे हैं। ऑलमोस्ट अराउंड 19,500 के करीब निफ्टी ट्रेड कर रहा था, अभी ये 21,000 के करीब आ चुका है। तो यहाँ पे हमें लगता है कि कुछ मार्केट में पॉज दिखाई दे सकता है या तो शॉर्ट टर्म करेक्शन भी आ सकता है। 20,850 ये हमारे लॉन्ग पोजीशंस के लिए स्टॉप लॉस रहेगा। इन लेवल्स के नीचे हम 20,700 तक के भी लेवल्स देख सकते हैं। और अगर कोई करेक्शन आता है तो सपोर्ट्स के करीब लॉन्ग की पोजीशंस बनाए, but on the higher side हमें लगता है 21,000, 21,050 के करीब आ, हमें लगता है कि एक रेजिस्टेंस बना रहेगा मार्केट में, उन लेवल्स के करीब मुनाफा वसूली की जा सकती है। सो बाय ऑन डिप्स की स्ट्रैटेजी अपनाएं। और बैंक निफ्टी यहाँ पे भी शानदार परफॉर्मेंस था, लेकिन कल के दिन में कुछ करेक्शन हमने देखा है। Forty six thousand six fifty से लेकर forty six thousand five fifty या फोर फिफ्टी तक भी बैंक निफ्टी में करेक्शन दिखाई दे सकता है। तो बिटवीन 46,550, 450 लॉन्ग की पोजीशंस बनाए, स्टॉप लॉस रखें एट 46,300 के करीब का। तो थोड़ी deep position, deep down levels पे पोजीशंस बनाए और स्टॉप लॉस रखिए 46,300 का। हमें लगता है कि वापस से बैंक निफ्टी एक बार 48,000 के लेवल्स तक आने वाले कुछ दिनों में जा सकता है। वेरी शॉर्ट टर्म में 47,250 के ऊपर 47,550 के लेवल्स नजर आते हैं। स्टॉक स्पेसिफिक अगर बात करें तो निफ्टी आईटी इंडेक्स ने भी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया था। इन्फोसिस, टीसीएस, विप्रो में सभी में अच्छा मोमेंटम दिखाई दिया हमें। हमें लगता है कि आज के दिन में हमें कुछ मिडकैप IT कंपनीज में मोमेंटम दिखाई दे सकता है, जैसे कि L T I M, L T T S, वहाँ पे ध्यान रखा जा सकता है। कुछ एक मेटल कंपनीज में मोमेंटम काफ़ी स्ट्रांग था और वेदांता पे एक लॉन्ग की पोजीशंस बनाई जा सकती है, लेकिन स्टॉप लॉस यहाँ पे हमें रखना ज़रूरी रहेगा। और 245, 247 के करीब लॉन्ग की पोजीशंस बनाए, 240 का स्टॉप लॉस रखें। हमें लगता है कि ये स्टॉक अपने नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पाइवट लेवल्स 280, 290 के रेंज में आने वाले कुछ दिनों में, हफ्तों में जा सकता है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आप सभी से मैं आज के लिए विदा लेता हूँ और आप सभी के लिए आज का दिन मंगलमय रहे ऐसी कामना करता हूँ। धन्यवाद।